जय हिंद दोस्तों, मैं भूपेंद्र नामदेव। कैसे हो आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो, यह पेपर SSC GD का प्रीवियस ईयर का पेपर है, यानी जो आपकी पिछली भर्ती SSC GD की निकली हुई थी उसका ये पेपर है। तो आज हम जीके जीएस के सेक्शन को सॉल्व करने वाले हैं। इसके अलावा अगर आप रीजनिंग हिंदी के प्रीवियस ईयर के पेपर देखना चाहते हैं तो वो भी मैं सॉल्व कराया हूं, तो आप वीडियो प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हो। तो ये आप देखिए, आपका एग्जाम सेंटर दिया गया है। एग्जाम डेट 11 जनवरी 2023 का ये जो पेपर है जिसको हम सॉल्व करने वाले हैं। एग्जाम टाइम आपका सेकंड शिफ्ट का ये पेपर है। सब्जेक्ट में आप देख सकते हो कांस्टेबल जीडी एग्जामिनेशन 2022। तो पिछली भर्ती आपका 2022 में निकली हुई थी। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं अपने जीके जीएस के पार्ट के यहाँ। इसके अलावा अगर आप यह प्रीवियस ईयर का पेपर सॉल्व करोगे तो आपको आसानी से पता चल जाएगा कि जो आपका SSC GD में जो प्रश्न पूछे जाते हैं उनका लेवल क्या रहता है, क्या कठिन प्रश्न पूछे जाते हैं या सरल। इसके अलावा किस किस टॉपिक से आपका SSC GD में प्रश्न पूछे जाते हैं, उसी हिसाब से आप तैयारी कर सकते हो। तो ये आप देख सकते हो आपका part B general knowledge and general awareness, तो हम इसी को सॉल्व करने वाले हैं। ठीक है, तो आपको अच्छे से बताएंगे। पहला प्रश्न है आपका, त्रिशूर पूरम उत्सव निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है? तो दोस्तों जो आपका त्रिशूर पूरम उत्सव है ये आपका केरल राज्य में मनाया जाता है। किस राज्य में? केरल राज्य में। तो ऑप्शन टू आपका बिल्कुल सही होगा। ठीक है, और आपको इसको अच्छे से समझना है क्योंकि जो आपके प्रश्न होते हैं वो रिपीट होते रहते हैं। इसके अलावा एक प्रश्न और पूछा जाता है कि जो आपका अपने भारत में सबसे ज़्यादा लिंग अनुपात किस राज्य में है, तो वो आपका केरल राज्य, केरल राज्य में है। और सबसे ज़्यादा साक्षरता दर वो भी आपका केरल राज्य में ही है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है आपका, विटामिन सी एक है। तो विटामिन सी क्या है? विटामिन सी एक एंटीऑक्सीडेंट है। क्या है? एक एंटीऑक्सीडेंट। तो ऑप्शन टू आपका बिल्कुल सही होगा। बेसिकली ये आपका पूरा आंसर की है, लेकिन आपको कम से कम पता तो चल रहा है कि भाई यहाँ से ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आप वैसे ही तैयारी कर सकते हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, दक्षिण एशियाई खेलों का आयोजन सर्वप्रथम किस वर्ष में हुआ था? तो दोस्तों जब आपका दक्षिण एशियाई खेल का प्रथम आयोजन हुआ था तब आपका उन्नीस सौ चौरासी वर्ष था। कौन सा? उन्नीस सौ चौरासी, मतलब उन्नीस सौ चौरासी में आपका दक्षिण एशियाई खेल का प्रारंभ, प्रारंभ हुआ था। तो ऑप्शन वन आपका बिल्कुल सही होगा, उन्नीस सौ चौरासी।
अगला प्रश्न आपका करंट अफेयर्स से। करंट अफेयर्स इसमें एक या दो प्रश्न ही देखने को मिलेंगे, बाकी आपका स्टेट जीके से ज़्यादा प्रश्न इसमें पूछे जाते हैं। अगला देखेंगे, अगस्त 2022 में की गई घोषणा के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में भारत के लिए कार्यकारी निदेशक के पद पर किसे नियुक्त किया गया? तो किसको नियुक्त किया गया? तो वो है आपके कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम। कौन है? कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम। तो ऑप्शन वन आपका बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न आपका साइंस से है। ग्रीष्म ऋतु स्थानीय तूफानों का मौसम होता है जिसमें तीव्र हवाओं के साथ गरज वाली मूसलाधार बारिश वर्षा भी होती है। इसके साथ प्रायः हिमवृष्टि भी होती है, मतलब ओले गिरते हैं। पश्चिम बंगाल में इन तूफानों को डैश के रूप में जाना जाता है। तो दोस्तों पश्चिम बंगाल में इन तूफानों को काल बैसाखी के रूप में जाना जाता है। किसके रूप में? काल बैसाखी के रूप में। तो ऑप्शन वन आपका बिल्कुल सही होगा। ठीक है, ये प्रश्न आपका एसएससी जीडी में रिपीट हो सकते हैं और जो आपके अदर एग्जाम है उसमें भी आपके। अगला प्रश्न, शतरंज के वर्गाकार खानों की क्षैतिज पंक्तियों को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों जो आपके शतरंज के वर्गाकार खाने होते हैं उनकी जो क्षैतिज पंक्तियां होती हैं उनको हम रैंक कहते हैं। क्या कहते हैं? रैंक कहते हैं। तो ऑप्शन फोर आपका बिल्कुल सही होगा, रैंक। ठीक है, आपके बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपको वीडियो पूरा देखना है। अगला देखो, रासेश्वर सैकिया बारबयान, क्या? रासेश्वर सैकिया बारबयान डैश नृत्य से संबंधित हैं। तो किस नृत्य से संबंधित है? तो दोस्तों ये सत्रिय नृत्य से संबंधित है। किस नृत्य? सत्रिय नृत्य से। ठीक है, और जो आपका यह नृत्य है ये आपका असम राज्य का नृत्य है। किस राज्य का? असम राज्य का। तो ऑप्शन वन आपका सत्रिय नृत्य से संबंधित है और यह नृत्य आपका असम राज्य से है, संबंधित है। और अगला जो आपका कुचिपुड़ी है ये आपका आंध्र प्रदेश का है, उड़ीसी आपका उड़ीसा का है, भरतनाट्यम आपका तमिलनाडु राज्य का है। तो अगला प्रश्न देखेंगे, भारत में कौन सा गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत उपलब्ध है? तो कौन सा है? वो है आपका ज्वारीय पवन और सौर ऊर्जा। कौन सा? ज्वारीय पवन और सौर ऊर्जा। ज्वारीय पवन आपने देखा होगा राजस्थान में अगर आप जाएंगे तो पवन चक्की लगी रहती हैं, तो वही आपका कहलाता है। तो ऑप्शन वन आपका बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न देखेंगे, भारत में सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग का प्रमुख केंद्र निम्न में से किससे माना जाता है? किसको माना जाता है? तो दोस्तों वो है आपका बेंगलोर। कौन सा है? बेंगलोर, जो कि आपका कर्नाटक राज्य में स्थित है। कर्नाटक राज्य की राजधानी है बेंगलुरु। ठीक है ना, इसी को आपका सिलिकॉन वैली भी कहा जाता है। यहीं पे आपका बॉटनिकल गार्डन भी है। इसके अलावा आपका सबसे अधिक जो आपका सॉफ्टवेयर कंपनियां हैं वो आपके बेंगलुरु में ही स्थित हैं। तो ऑप्शन फोर बिल्कुल सही होगा।
अगला देखिए, पॉलिटी से आपका प्रश्न है, राज्यों की परिषद को डैश के रूप में जाना जाता है। तो दोस्तों जो आपकी राज्य की परिषद होती है उसको राज्यसभा कहते हैं। क्या कहते हैं? राज्यसभा कहते हैं। तो ऑप्शन थ्री आपका बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न देखेंगे, गिरडा लोक नृत्य मध्य प्रदेश राज्य में डैश के दौरान किया जाता है जब रबी की फसल कटाई की कटाई के लिए तैयार होती है। तो कब किया जाता है? तो दोस्तों ये सर्दी में किया जाता है। कब किया जाता है? सर्दी में, ठीक है। सर्दियों में ही आपकी रबी की फसल होती है, ठीक है। रबी की फसल जैसे कि आपका गेहूं हो गया, ये सब आपका रबी की फसल ही कहलाती हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, उपभोक्ता सॉरी उपभोक्ता संरक्षण नियम 2021 के अनुसार जिला आयोगों के पास उन शिकायतों पर विचार करने का अधिकार होगा जहां प्रतिफल के रूप में भुगतान की गई वस्तुएं या सेवाओं का मूल्य डैश है। तो सेवाओं का मूल्य पाँच लाख रुपए से अधिक नहीं है। कितना? पाँच लाख रुपए से अधिक नहीं है, वहां भुगतान करेगी। तो ऑप्शन थ्री आपका बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न देखेंगे, सिरके में उपस्थित अम्ल का रासायनिक नाम डैश है। तो क्या है रासायनिक नाम? तो सिरके का जो रासायनिक नाम होता है वो होता है आपका एसिटिक अम्ल। क्या होता है? एसिटिक अम्ल, ठीक है। और जो आपका फॉर्मिक अम्ल है ये आपका चींटियों में पाया जाता है। अगला देखो, भारत में कार्यबल आबादी में डैश के लोग शामिल नहीं होते हैं। तो दोस्तों भारत में कार्यबल की आबादी में अगर कोई चौदह वर्ष से कम है उम्र में तो वो शामिल नहीं होते हैं। तो ऑप्शन थ्री आपका बिल्कुल भी सही है। अगला देखो, डैश अर्थव्यवस्था की सभी फर्मों के सकल मूल्य वर्धित का कुल योग। तो आपका ये सूत्र है, तो कौन किसका सूत्र है ये दोस्तों? आपका जीडीपी का सूत्र है। किसका? जीडीपी का। जीडीपी बराबर आपका अर्थव्यवस्था की सभी फर्मों के सकल मूल्य वर्धित का कुल योग। तो ऑप्शन थ्री बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न देखेंगे, भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है? तो आपको मई 2022 के अनुसार बताना है। तो कितने मौलिक कर्तव्य हैं? तो दोस्तों 11 मौलिक कर्तव्य हैं। कितने? 11। तो ऑप्शन थ्री आपका बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन बांग्लादेश के ग्रामीण बैंक के संस्थापक हैं? तो कौन से हैं? वो है आपके मोहम्मद यूनुस। कौन है? मोहम्मद यूनुस। तो ऑप्शन थ्री बिल्कुल सही होगा। अगला देखो, अठारह सौ सत्तावन में किस विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी?
तो अठारह सौ सत्तावन में आपका बम्बई विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी, जो आपका वर्तमान में मुंबई यूनिवर्सिटी है, ठीक है, जो कि आपका मुंबई में स्थित है। तो ऑप्शन टू बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न देखेंगे, भारत के जम्मू और कश्मीर के किस राजनीतिक नेता ने नवंबर 2022 में किश्तवाड़ा टो किश्तवाड़ डोडा वैली की तीन दिवसीय यात्रा शुरू की? तो कौन सा है? वो है आपके गुलाम नबी आज़ाद। कौन सा? गुलाम नबी आज़ाद। तो ऑप्शन फोर बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से शुंग वंश की स्थापना किसने की थी या शुंग वंश का संस्थापक कौन था? तो वो है आपका पुष्यमित्र। कौन सा है? पुष्यमित्र। तो ऑप्शन वन आपका बिल्कुल सही होगा। तो दोस्तों ये थे आपका जीके जीएस में पूछे गए आपके 20 प्रश्न, जो कि आपके प्रीवियस ईयर के पेपर हैं, पूरा आंसर किए। आगे आपका ये मैथ का सेक्शन स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आप रीजनिंग, मैथ, ठीक है, और हिंदी के प्रीवियस ईयर के पेपर देखना चाहते हैं तो आप वीडियो प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय।